आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो ये बोल रहा है each thoracic segment of Periplaneta americana is enclosed by तो देखो, जैसे कि इस क्वेश्चन में हम देख पा रहे हैं, यहाँ पे थोरेसिक सेगमेंट दिया हुआ है हमारे Periplaneta americana रीजन्स का। तो ये बोल रहा है उसके एनक्लोज एक्टिविटी किससे कंसिस्ट होती है। तो यहाँ पे बताया गया है एनक्लोज बाय फोर तो देखो, जैसे कि हम बात करें इसके स्केलेटल रीजन्स की तो हमें पता है स्केलेटल रीजन होता है कॉकरोच का, वो कंसिस्ट करता है हमारे काइटेनियस लेयर से। जैसे कि हम बात करें काइटेनियस लेयर की तो हमें पता है ये ट्रांसपेरेंट सब्सटेंस है, या हम बोल सकते हैं ये कंसिस्ट करता है एक सेमी ट्रांसपेरेंट नेचर को। जैसे कि इस टर्म की अगर हम बात करें सेमी ट्रांसपेरेंट की, तो ये एक ऐसी लेयर फॉर्म करती है जहाँ पे हम बोल सकते हैं हाफ विजुएबल रीजन्स को। इसके साथ साथ अगर हम इसके केमिकल नेचर की बात करें काइटिनस लेयर की, तो हम बोल सकते हैं केमिकली ये फॉर्मेशन होती है with the nitrogenous polysaccharide region से, क्योंकि ये नाइट्रोजनस रीजन जो होता है काइटिनस के अंदर ये डिफरेंट एक्टिविटीज़ में हेल्प करता है। इसके साथ साथ हम यहाँ पे देख रहे हैं कार्बोहाइड्रेट का रीजन यहाँ पे अटैच है ही, जो कंसिस्ट करता है हमारी शुगर रेंज। इसी तरीके से ये नाइट्रोजनस पॉलीसेकेराइड के फॉर्मेशन में भी हेल्प करता है कॉकरोच के एक्सोस्केलेटल रीजन्स पे। तो अगर हम पहले वाले की बात करें तो वो होगा हमारा काइटेनियस। ऐसे अगर हम बात करें सेकंड वाले की, तो ये बोल रहा है a dorsal dash, a ventral dash and two lateral dash. देखिए अगर हम इस रीजन में देखें तो हमें पता है जो एक्सोस्केलेटन रीजन्स होते हैं वो कंसिस्ट करते हैं dorsally with the tergum region से। तो जैसे कि हमने पहले पढ़ा है, जो टर्गम रीजन होता है हमारे कॉकरोच के अंदर वो कंसिस्ट करता है एक प्लेट लाइक रीजन्स को। तो हम इसे यहाँ पे बोल सकते हैं कि डॉर्सल प्लेट रीजन जो होती है वो उसके स्केलेटल सिस्टम के अंदर पैरेलली अरेंज्ड होती है और ये एक फॉर्मेशन देती है बॉडी को सेगमेंटेड वे में, इसलिए हम बोल सकते हैं ये डॉर्सल प्लेट रोल प्ले करती है उनके सेगमेंट बॉडी फॉर्मेशन से। इसी तरीके से अगर हम बात करें थर्ड वाले की, तो यहाँ पे ये बोला गया है कि वेंट्रली ये प्लेट्स कैसे अटैच रहती है। देखो अगर हम वेंट्रल रीजन्स पे बात करें तो हमें पता है वेंट्रल रीजन्स पे जो होता है कॉकरोच का वो रीजन होता है हमारा स्टर्नम रीजन। तो स्टर्नम रीजन जिसे हम बोल सकते हैं ब्रेस्ट बोन भी, इसलिए क्योंकि ये कंसिस्ट करती है चेस्ट रीजन ऑफ कॉकरोच को। इसके साथ साथ ये जो चेस्ट बोन है इसका अगर अरेंजमेंट देखें हम तो ये कंसिस्ट होती है फ्लैटली, इसलिए हम बोलते हैं फ्लैट बोन भी, और लोकेटेड होती है हमारे चेस्ट के सेंटर रीजन्स में ऑफ कॉकरोच। तो इस तरीके से अगर सेकंड वाले की बात करें हम तो वो होगा हमारा टर्गम, और ऐसे अगर थर्ड वाले की बात करें तो यहाँ आएगा स्टर्नम रीजन। अब अगर हम बात करें फोर्थ वाले की तो ये बोला है टू लेटरल फेजेस। तो देखो अगर टू लेटरल फेजेस की हम बात करें कॉकरोच के तो हमें पता है जो टू लेटरल फेजेस होंगे वो कंसिस्ट करते हैं वेरियस अदर रीजन्स को, तो हम उसे बोलेंगे प्लूरल मेम्ब्रेन से। तो जैसे कि हमने पहले पढ़ा था प्लूरल नेचर के, तो हम देख सकते हैं ये प्लूरल मेम्ब्रेन जो होती है ये प्रेजेंट होती है बिटवीन दी टर्गम रीजन्स के अंदर, और हम पैरेलली बोल सकते हैं प्रेजेंट होती है स्टर्नम रीजन्स के साथ। ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले ये करती है क्योंकि इसके अंदर एक लिक्विडिटी प्रॉपर्टी कंसिस्ट होती है, तो ये हेल्प करती है उसके आर्टिकुलेशन के अंदर। आर्टिकुलेशन इसलिए बोला गया कि वेरियस कंपोनेंट जो मूव करते हैं उसकी बॉडी के लिए और उसकी मटेरियल्स के फॉर्मेशन में वहाँ पे ये प्लूरल रीजन हेल्प करती है। इसी तरीके से अगर हम बात करें लास्ट वाले रीजन की, तो ये बोल रहा है dash of the prothorax is also called pronotum which cover the neck and part of the head. तो इस स्टेटमेंट में हम देख सकते हैं उसका जो नेक रीजन और हेड रीजन कंसिस्ट करता है वो कंसिस्ट करता है हमारा टर्गम रीजन। तो फिफ्थ वाले जो पार्ट यहाँ पे बताया गया है उस रीजन में भी हम बोलेंगे जो pronotum लेयर होती है और नेक का पार्ट होता है वो कंप्लीट होता है हमारे टर्गम रीजन से। जैसे कि हमने बात करी थी टर्गम रीजन की, वो प्रेजेंट होता है एक सेगमेंटेड बॉडी के अंदर। इसी तरीके से अगर हम इस क्वेश्चन के आंसर की बात करें तो वो होगा हमारा ऑप्शन ए।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।